Hello everyone, welcome back to my channel. अभी जो बिहार में प्रारंभिक शिक्षक नियोजन चल रहा है, जिसमें 25 फरवरी को नियुक्ति पत्र मिलना है, लेकिन अभी तक तैंतालीस हज़ार अभ्यर्थियों की डिग्री की जाँच जो है वो नहीं हो पाई है। 20 दिन का समय है और उसमें दो दर्जन राज्य से जुड़े हुए सर्टिफिकेट की जाँच होनी है। 25 फरवरी को सभी को नियुक्ति पत्र देने की घोषणा की गई है। तो आइए देखते हैं कहाँ कहाँ का है डॉक्यूमेंट और किस तरह से होगी इसकी जांच। राज्य के प्रारंभिक विद्यालयों में शिक्षकों के रिक्त चौरानवे हजार पदों पर नियुक्ति की प्रक्रिया जो है अंतिम चरण में है। तीन चक्र में जुलाई व अगस्त 2021 व जनवरी 2022 में काउंसलिंग की जा चुकी है। करीब तैंतालीस हजार अभ्यर्थी जो है अंतिम रूप से चयनित हुए हैं। शिक्षा विभाग ने इनको एक साथ नियुक्ति पत्र जारी देने के लिए 25 फरवरी की तिथि घोषित की है। हालाँकि इस प्रक्रिया के पूर्व एक महत्वपूर्ण पड़ाव है चयनित शिक्षक अभ्यर्थियों के प्रमाण पत्रों का सत्यापन। सत्यापन कार्य 28 जनवरी तक ही पूर्ण हो जाना था, लेकिन इस तिथि को भी करीब 1200 पंचायत नियोजन इकाइयों में काउंसलिंग चली है। सत्यापन की जो मौजूदा स्थिति है उसके मुताबिक अगले 20 दिनों में सभी चयनित के प्रमाण पत्रों की जांच आसान नहीं दिख रही है। कारण कि हर जिले के पास डेढ़ से दो दर्जन राज्य से संबद्ध प्रमाण पत्रों के सत्यापन का टास्क है। 4 फरवरी तक हर तक का हाल यह है कि तमाम जिलों में राज्य के बाहर के प्रमाण पत्रों की जांच की उपलब्धि शून्य है। तो इस न्यूज़ के माध्यम से मतलब ये पता चल रहा है कि जो दूसरे स्टेट का वो है सर्टिफिकेट है उसका जांच अभी तक नहीं हो पाया है। मतलब 4 फरवरी तक का बताया जा रहा है कि तमाम जिलों की बात करें तो प्रमाण पत्रों की जांच की उपलब्धि जो है शून्य बताई जा रही है। सर्टिफिकेट जांच के लिए शिक्षा विभाग या प्राथमिक निदेशालय की ओर से जब तक जिलों को कोई अतिरिक्त राशि भी नहीं दी गई है और जो सर्टिफिकेट का जांच करना है बाहर के राज्यों का, उसके लिए प्राथमिक शिक्षा निदेशालय की ओर से जिलों को राशि नहीं दी गई है। राशि दी भी गई तो समस्या यह है कि जांच कराने जाएगा कौन। जिला शिक्षा प्रशासन और अन्य संबंधित पदाधिकारी अभी इंटर परीक्षा कराने में व्यस्त है। इसके बाद मैट्रिक की परीक्षा होगी। 25 फरवरी के बाद ही ये इन परीक्षाओं से निवृत्त होंगे, जबकि 25 फरवरी को नियुक्ति पत्र बांटना है। एक एक अभ्यर्थी के कम से कम 4-5 प्रमाण पत्रों की जांच हो रही है। इसमें मैट्रिक, इंटर, ज़्यादातर के स्नातक तथा स्नातकोत्तर, बीएड, डीएलएड, टीईटी और सीटीईटी। राज्य से जुड़े मैट्रिक, इंटर और टीईटी के प्रमाण पत्रों की तो 80% जांच हो जाने की सूचना है, लेकिन बाकी अभी पेंडिंग है। तो जो राज्य का सर्टिफिकेट है उसके बारे में बताया जा रहा है कि 80% तक जांच हो चुकी है, लेकिन जो भी डॉक्यूमेंट राज्य से बाहर के हैं उनका उपलब्धि बताया जा रहा है शून्य हर एक जिलों से।
और ये न्यूज़ हिंदुस्तान का है। हिंदुस्तान न्यूज़ के माध्यम से आप इस न्यूज़ को देख रहे हो। ग्यारह राज्यों के सत्तर संस्थानों से जुड़े हैं प्रमाण पत्र और सत्तर संस्थान का बताया जा रहा है प्रमाण पत्र जो ग्यारह राज्यों से जुड़े हुए हैं। एक डीओ के नाम नहीं छापने की शर्त पर बताए कि उनके यहाँ जो अभ्यर्थी चयनित है, उनके प्रमाण पत्र ग्यारह राज्यों के सत्तर संस्थानों से जुड़े हैं। इनकी जांच के लिए समय और संसाधन चाहिए। बहरहाल शिक्षा विभाग तमाम स्थितियों से अवगत है। सत्यापन कराने की व्यवस्था में अधिकारी जुटे हैं। रास्ता निकालने को लेकर संभावनाओं पर विचार हो रहा है। तो ये जो डॉक्यूमेंट की जांच है जो बाहर से करानी है, उसके बारे में बताया जा रहा है कि मतलब कहीं का भी अभी तक नहीं हुआ है, जो दूसरे राज्य से जुड़ा हुआ संस्थान है और उसके लिए राशि भी नहीं है और जो भी अधिकारी हैं सारे एग्ज़ाम में लगे हुए हैं, जो अभी मैट्रिक और इंटर का एग्ज़ाम चल रहा है तो उस एग्ज़ाम में लगे हुए हैं। तो इसमें से कोई और रास्ता निकालने के संभावनाओं पर विचार जो है हो रहा है। तो आगे देखिए, आगे जो भी अपडेट आएगा शिक्षक नियोजन के सर्टिफिकेट से संबंधित, नियुक्ति पत्र से संबंधित, तो उससे मैं आप लोगों को अपडेट करूंगी। जो भी लोग चैनल पे पहली बार आ रहे हैं या मेरी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर दबा लीजिएगा, ताकि जब भी मेरा कोई नया वीडियो आएगा उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा। वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और हमारे साथ बने रहें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।